कि कि अज़का पहला कोशचन है कि अंतराष्टी इस और गडवनधन के अध्यच और झार स्थ के रुप में किसे चुना गया है है तो ये अंतराष्टी इस और गडवनधन के अध्यच हloveK के भारत के आरके सिंग को भारत के आरके संग और फ्रांस के मंतरी को चुना गया Isso अन्य आप मैं यह है इस इंडिया और फ्रास्टरीरेक्टेट उस प्रीजिटेट एडSpalls प्रेजिडेंट आफ इंटरनेशनल सोलर अलाइंस क्यों है मिनिस्टर मिनिस्टर आरके सिंग जो है प्रेजिडेंट मला अध्याच के रूप में चुने गए है इसमें और फ्रांस के मिनिस्टर स्टेट फॉर डिवलोपमेंट अगला क्रूश्चन है स्वीडन के पर्धानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है स्वीडन के पर्धानमंत्री के रूप में अभी यह उल्फ उल्फ क्रिष्टर्शन को चुना गया है यह है उल्फ क्रिष्टर्शन यह है अभी नए चुने गया है स्वीडन के पर्धानमंत्री अगला क्रूश्चन है कि एफसी एसियन कप के दोहजासाइट संस्क्रण की मेजबानी के लिए दोनों देशों में से कौन अंतिम बोली लगाने वाले के रूप में उभरे हैं तो इसमें सबसे सबसे हंतिम बोली मतलब सबसे अधिक बोली लगाने वाले जो हैं सौधी अरब और भारत उत्रे हैं तो यह 2027 की मेजबानी के इनी दोनों को मिली है और 23 जो है 2023 की मेजबानी कौन करेगा यह करेगा कतर इस यह पहले से डिसाइट था 2027 की बोली लग रही थी इसमें भारत और सबसे अंतिम बोली लगाई है इसके बाद अगला question है नए लेखा महानेंतरक के रूप में किसे निवक्रिया गया है नए महालेखा पहले समझतेर महालेखा और नियंतरख क्या होता है यह केंद्र असर सरकार होता है ठीक यह जो बनेगा वो किंद्र सरकार के लिखांकन मामलों का एडवाइजर होगा और यह अभी बने हैं भारती दास यह भारती दास बनी है जो की 27 नंबर की लेखा महानियंत्रक अगला कोश्चन है नेशनल मेरी टाइम हेरीटेज कॉम्पलेक्स किस राज में बनाया जा रहा है नेशनल मेरी टाइम हेरीटेज कॉम्पलेक्स यह अभी बनाया जा रहा है लोथल लोथल में और यह लोथल कहां पर है कि गुजरत में कि इसको गुजर्रात में बनाया जा रहा है यह लोथल जो है सिंदू सभेता या या दा रहा है तो सुन görünसर बेटा का कि बंदर गाऊ इसी को कश्चा बंदरगा लोथल और यह चल मेरिटाइम हेरिटेज कंप्लेक्स भी यही बना apprentבׂ है नेस्ट कोश्चन है अंडर 23 कुस्ती विश्व चैंपियंशिप में भारत का पहला गिरिको रोमन पदक किसने जीता है गिरिको रोमन पदक और चैंपियंशिप कौन सी थी अंडर 23 विश्व कुम्ष्टी चैंपियंशिप है भारत का पहला गिरिको रोमन पदक जीता था शाजन भानवाला ने और का पदक इसमें चैंपियर यह याद रखना है विश्वाश अण्ण ने धर आई और क्या जीता कान से पढ़ा यानि बुरॉंज मेडल अगला कोश्चन है यह है साजन भानवाला साजन भानवाला यही है नेश्ट कोश्चन है केंदर सरकार द्वारा लांच पेसन भोगियों के लिए एक किरित पेंसन भोगी पोटल का नाम क्या है इसका नाम है भविस भविस नाम है अगला कोश्चन है निम्न में से किसे एके एकेडीमिया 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 एप्थोलोजिकल इंटरनेशनल के सदस के रूप में चुना गया है तो यह अभी ऑभारत के पाँच में व्यकति हैं यह प्रसांत गर्ग चुने जाने वाले एकेडीमिया आप्थोquier इंटरनेशनल के सदस के रूप में चुने वाले पाँच में भारतिय सदस हैं, डॉक्टर फरसांद गर्ग, अगला क्वेशन है, आई आर एस, किस सन्युक्त, आयुक्त ने अपनी पूर्सक एक confused mind story, एक confused mind story, ये बुक है, इसके, इसके राइटर कौन है, इसके राइटर है, साहिल सेट, साहिल सेट, इसको याद रखना, एक confused mind के राइट कौन है, साहिल सेट, next question है, सियौल के वार्सिक परमुक सांस्कृतिक कारकरम का सारंग का, सारंग का कौन सा संस्क्राण हाल ही में, कोडियागर राज में, आयुजित किया गया, सियौल के वार्सिक परमुक सांस्कृतिक कारकरम का सारंग का कौन सा संस्क्राण हाल ही में, कोडियागर राज में, सामिल किया गया, ये अभी हाल ही में, आठवा संस्क्राण, ये कोडियागर राज में, आयुजित किया, और ये क्या है, सांस्कृतिक कारकरम, जिसका नाम क अकला कोश्चन है बुक माई सो और किस बैंक ने बुक माई सो और किस बैंक ने हाली में प्ले क्रेडिट कार्ड प्ले क्रेडिट कार्ड लांज किया है प्ले क्रेडिट कार्ड जो है अभी RBL बैंक RBL बैंक ने बुक माई सो के साथ मिलकर play credit card launch किया है यह online ticket booking के लिए RBL और play credit card next question है निमने में यदा हमली सबी आनिवार रभी फसलों के लिए न्यूनत्म समर्थन मूल यानी MSP की बड़तरी को मंजूरी दे दिया है कि यह अभी केंद्रिय मंत्री मंदल ने इसकी मंजूरी दी है MSP की बड़ोतरी के लिए निश्ट कोशन है डिफ एक्सपो 2022 भारत आफरीका रच्छा वारता का आवजन हाल ही में किस सहर में किया गया तो डिफ एक्सपो जो भारत आफरीका का ये रच्छा वारता है ये कल के कोशन में भी था ये कहां किया गया है गांधी नगर में जो कि कहां पर है गुजरात में नेस्ट कोश्चन है निम्न में से किसे किस IT कंपनी के पुर्व अध्यच के रूप में रवी कुमार इस ने कांग जीमेंट अमेरिका के अध्यच पद जोईन किया तो ये अभी जो है ये कौंग जीमेंट अमेरिका अध्यच के जो अध्यच बने है ने वो है रवी कुमार इस ये नाम है रवी कुमार इस और ये क्या थें पहले कोश्चन में ये है पुछा गया कि पहले क्या थें पहले ये इनफोसिस कंपनी के अध्यक्ष थे हैं तो यह याद रखना क्या है कि कोगनी जेंट अमेरिका के अध्यच कौन बने हैं रवी कुमार एस इसके अध्यच बने रमी कुमार एस और यह पहले क्या थे यह इनफोसिस के अध्यक्ष थे है नेक्स्स कोष्चन है में 20 को 2 सक्तुबर को 20 भर में कौन सा दिवस मनाई गया तो है आज या ऑज ही तो है 20 अक्तुबर को 20 आश्टीयो पॉरीसिस दिवस मनाय गया सिसे तरह करें देली करेंट ऊफ्यर पाने के लिए चैनल को सस्क्राइब करкив मिलेंगे कर